आज से पंजाव अधान सबा का दो दिवसिय सत्र, पंजाव अधान सबा के विसे सत्र में हंगामा तै है, देवंगत आत्मा को श्रधान जुली देका सत्र की शिरुवात होगी, श्रधान जुली देने के बाद सदन की कारेवाही होगी स्थगित, सत्र में राजय सरकार अपन दो दिनों का ये सत्र है और साथी साथ पंचाब धन सवा के विशेश सत्र में हंगामा तै है ये विशेश सत्र गुलाए गया है तो जाहर से बात इसमें हंगामा तै होगा विपक्ष किताब से हंगामा तै होगा और साथी साथ दिवंगत आत्माओं को शर्धांजली देका सत हंगामा लगभग तैय है यह विपक्ष की तरफ से लगतार कहा जा रहे कई ऐसे मुद्दे होंगे जो कि विपक्ष की तरफ से इस सदन में उठाए जाएंगे सत्र में राज्य सरकार अपने आवश्चाफ विलों को मंजूरी देगी आज से पंजाब धानसवा का दो दिवसी यह सत्र है विसेश सत्र पंजाब धानसवा के विसेश सत्र में हंगामा लगभग तैय है क्योंकि कई ऐसे विल होगे जिनको लाया जाएगा दिवंगत आत्माओं को शद्धांजली दे कर शुरूआत की जाएगी लेकिन उसके बाद जब कारेवाही शुरू होगी तो इस् विपक्षित तैयारी कर रहा है हमले की हालाकि दो दिवसेश यह विशेश सत्र है इसमें हंगामा बरपेगा पूरे तरीके से यह लगभग तैय है दो दिवसेश सत्र को लेकर विशेश सत्र में हंगामा लगभगता है कई बिलों को इसमें लाया जाएगा सरकार की तरफ से हालाकि उनको मजूरी भी दी जा सकती है लेकिन कारेवाही सगित होगी यह भी अनुमान लगाया जा रहा है सत्र में राज्य सरकार अपने बिलो को मंजूरी भी देगी इस तरह का अनुमान है लेकिन विपक्ष के तरफ से वो मुद्ध है उनको भी यहाँ पर उठाय जाएगा और उनको लेकर हंगाना हो सकता है पंचाब विधांसवा का विशेश सत्र ये दो दिवसी है सत्र होगा शधांचनी देने के बाद सत्र की कारेवाही सवगित हो सकती है सत्र में राज्य सरकार अपने आवश्यक विलो को मंजूरी देगी बस कुछी देर के बाद इस सत्र की शुरुआत हो जाएगी यानी बहुत जादा समय नहीं है जब दो दिवसी है ये विशेश सत्र की शुरुआत होगी इश्य ठाकूर समगादाता हमारे सार लाइब जुड़ गई है और जादा जानकारी के लिए इश्या ये दो दिवसी है मात्र विशेश सत्र बुलाया गया है हंगामा जोरदार बरपेगा इसमें क्या कुछ जानकारी इसको लेकर जी काजल बिल्कुल देखे पंजाब सरकार की तरफ से दो दिनों का ये विशेश सत्र बुलाया गया है सत्र जब बुलाया गया तो उस दोरान भी हंगामा हुआ था कि आखिरकार ये सत्र क्यूं बुलाया जा रहा है यहाँ पर पंजाब के राजिपाल बनवारी लाल पुरोहीत की तरफ से भी विधान सबा के जो अध्यक्ष है कुलतार सिंग संद्वा उन्हें पत्र लिखकर ये पूछा भी गया था कि आखिरकार ये सत्र बुलाने की क्यूं आफशकता पड़ गई जबकि हाल ही में पुक्ता प्रस्ताब लाने के लिए बुलाया गया है हालांकि पहले जो पंजाब के मुख्यमंत्री है गैप्टेन अमरिंदर सिंग की माफ़कित जीएगा जो भगवंत मान हैं उनकी तरफ से ये कहा गया है कि जो ये विधान सबा का सत्र बुलाया गया है उसमें कुछ कैबिनेट की जो बैठक लेंगे उसमें खास्तोर से जो फंड रोकने का यहां पर केंदे सरकार पर आरोप लगाया गया है उसके खिलाप निंदा प्रस्ताब लाया जाएगा उस प्रस्ताब को सीधा विधान सबा के पटल पर रखा जाएगा और इसे पास किया जाएगा द कल के लिए और कल सुबह विधान सबा की जब कारवाई शुरू होगी तो माना जा रहा है कि केंदे सरकार पर जो यह आरोप लगाए गए हैं कि आरडी एफ और नेशनल हेल्फ मिशन का जो फंड है वो उनकी तरफ से रोका गया है उसके खिलाप निंदा प्रस्ताब मान सरक का लेकर आएगी तो कुल मिलाकर कह सकते हैं कि यह जो विश्य सत्र बुलाया गया है एक तरफ तो यह जरूर कहा जा रहा है कि आवशक बिल लाए जाएंगे क्यूंकि पहले भी मान सरकार पर यह आरोप लगाए गए हैं कि बेवज़ा के इंदे सरकार के खिलाप वो लगात था एक बार फिर से केंदे सरकार के खिलाप यह सत्र बुलाया गया है और साबतोर से कल जो दूसरे दिन की कारवाही होगी उसमें निंदा प्रस्ताप केंदे सरकार के खिलाप पास किया जाएगा और सीधा सीधा आरोप है आडी एफ का फंड यहाँ पर रोका गया है और न कि जो केंदर की योजना है उसका नाम बदल कर यहाँ पर महला क्लिनिक कर दिया गया तो तो अब देखना होगा निंदा प्रस्ताव के अलावा कौन से बिल इसमें पास होते हैं। तो पंजाब की राजेपाल की तरफ से उसे मंझूरी नहीं दी जाती। कि उसीदा सीदा पंजाब की राजेपाल कहते हैं कि यह जो सत्र भी बुलाया जाता है विवज़ा उस पे कहीं ना कहीं जो पैसा खर्च होता है वो आम जनता का है। प्रसारन एक चैनल में होता है तो अब यह छूट दी जाएगी कि सभी चैनल उसका प्रसारन कर सके। माना जा रहा है कि इसे भी लाये जाएगा लेकिन जो मुखे एजेंटा है सदन को बुलाने का वो यही है कि केंदे सरकार की खिलाब निंदा प्रस्ताव पास यहाँ पर करना चाती है। मान सरकार अगर इसे पहले भी बता देती तो सदन की मंजूरी पंजाब की राज़पाल नहीं देते और यही वज़ा है कि यह कहा गया जब मंजूरी मांगी गई कहीं आवशक बिल है जिने मंजूरी देनी है इसलिए सदन की कारवाही होगी लेकिन बीमसी की जो बैटक अजेंडा है वो यही है कि केंदे सरकार के खिलाप निंदा प्रस्ताव लाए जाए जो फंड केंदे सरकार ने रोके हैं सीधा आरोप केंदे सरकार पर है कि जिस राज्यम में बीजेपी की सरकार नहीं है वहाँ पर भेदभाव सरकार एक करती है केंदे सरकार तो ऐसे में क केंदे सरकार भी अपना पक्ष यहां पर रख चुकी है लेकिन अब जो निंदा भी पास किया जाएगा वो देखना होगा कि उसमें क्या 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 गहा जाता है पंजाब सरकार की दर्शा आप नजर बनाए रखेगा अब डेट आप से लेते रहेंगा अभी के लिए बहुत सत्र बुलाए जाएगा और दो दिवसें यह सत्र होने वाला है इसमें और क्या कुछ होगा किस तरीके से हंगामा होगा यह देखना होगा